आज की हमारी कहानी है बाबूजी के नखरे और माँ का प्रेम। मिश्रा जी साठ बरस के थे, दो बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। बेटी की शादी तो दस साल पहले ही हो गई थी और बेटे की बस कुछ साल पहले ही। पत्नी का देहांत बेटी की शादी के कुछ सालों बाद ही एक बीमारी से हो गया था। भगवान की दया से बहू बहुत अच्छी मिली थी और एक प्यारा सा पोता भी हो गया था। दिन भर अपने पोते के साथ खेलते, किताबें पढ़ते, घर के काम भी कर देते, खाने पीने के मामले में भी कोई नखरे नहीं दिखाते। बहू जो भी देती वह खा लेते। ऐसा नहीं कि बहू पूछती नहीं थी। शुरू में तो उसने कई बार पूछा कि बापूजी नाश्ते में क्या बनाऊं, खाने में क्या बन खाओगे, लेकिन बापूजी यही कहते कि जो तेरा मन हो वो बना ले। उम्र के इस पड़ाव पर जब ताकि बुजुर्ग थोड़े चिड़चिड़े हो जाते और हो जाते हैं और बात बार पर आनाकानी या नखरे दिखाते हैं, वहीं मिश्रा जी सबसे अलग थे। उनके ना ही कोई नखरे थे और ना ही कोई आनाकानी। बहुत बार बहू ने मन में यह सवाल आया कि आखिरकार बाबूजी की तो कोई इच्छा होगी या कुछ और। एक दिन हिम्मत करके उसने बाबूजी से पूछ लिया कि बापूजी आप तो मेरे पापा से भी कम नखरे दिखाते हो, वे तो मेरे पापा हैं फिर भी अपनी पसंद नापसंद बता देते हैं और हर दूसरे दिन अपनी चीज़ को चीज़ तो कभी तो चीज़ बनाने की फरमाइश कर ही देते हैं। लेकिन मुझे इस घर में आए तीन साल से ज़्यादा वक्त बीत गया, लेकिन आपके मुंह से ऐसा कुछ नहीं सुना। बापूजी ने बस हंस के बात टाल दी तो उनकी बहू भी आज पक्का मन बनाकर बात जानने आई थी। उसने बोला कि जारी रख बोलना जारी रखा, बापूजी ऐसे नहीं चलेगा, हर किसी के कुछ ना कुछ तो नखरे होते ही हैं ना, चाहे कोई जित कितना भी सीधा क्यों ना हो, लेकिन नखरे तो होते ही हैं थोड़े बहुत। बापूजी ने ऐसा कुछ नहीं कहा। बहू तो ज़्यादा सोचती है कहकर बात टालनी चाहिए, लेकिन इस पर बहू नहीं मानी। कहना कर कहना जारी रखा कि वह बापूजी मुझे विश्वास नहीं होता कि आपकी मेरे सामने कोई झिझक है, अगर ऐसा है तो मुझे बताइए, मेरे लिए आप भी मेरे पापा जैसे ही हैं। मैं आजकल की बहू जैसी नहीं हूँ जो छोटी मोटी बात पर बुरा मान जाऊंगी। अपने पापा के समान ससुर के थोड़ा बहुत नखरे तो उठा ही सकती हूँ, या फिर आप मुझे इस काबिल ही नहीं समझते। बापूजी के इस थोड़े गंभीर भाव बापूजी के भाव थोड़े गंभीर हो गए। वे समझ गए कि उनके कोई नखरे ना दिखाने की बात अब बहू अपने ऊपर ले जा रही है और खुद को दोषी मानने लगी है। वे कुछ बोलना चाह रहे थे लेकिन बहू ने बोलना जारी रखा, बापूजी अगर मुझे अपना नहीं मानते, मुझसे कोई गलती हुई है तो प्लीज़ मुझे बताइए, लेकिन ऐसे मुझसे किसी भी चीज़ का ना मांगना या कोई भी नखरे ना दिखाना सच में मुझे अखरता है। आखिर कुछ तो आपकी भी पसंद नापसंद होगी, कुछ तो नखरे होंगे।
बापूजी ने बहू रानी की सभी शंकाओं पर विराम लगाते हुए बस एक बात बोली और बात वहीं समाप्त हो गई। दरअसल बेटा, जब मैं एक साल का ही था तभी मेरी माँ चल बसी थी, तो मेरे नखरे उठाता कौन? बहू निरंतर हो गई और बात वहीं समाप्त हो गई। अगर आपको ये कहानी मेरी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.